इस क्वेश्चन में आपके सामने लाइट का वेवलेंथ दिया हुआ है 45 नैनोमीटर। आपसे पूछा गया है इस लाइट के पार्टिकल का आपको एनर्जी पता करना है joule में। तो सिंपल आप अप्लाई करोगे फार्मूला, एनर्जी इक्वल टू क्या होगा, एच सी बाई लेमडा, और यहाँ लेमडा पुट करना पड़ेगा आपको मीटर में, तो आपका वैल्यू निकलता है इसका joule में। अब ध्यान देंगे इस क्वेश्चन में अगर आप एच का वैल्यू अलग पुट करोगे, सी का वैल्यू अलग पुट करोगे तो आपको कैलकुलेशन ज़्यादा लंबा करना पड़ेगा। तो आपके लिए सिंपली मैं समझा रहा हूँ कि अगर हमको एनर्जी joule में निकालना होगा, लेमडा पुट करेंगे मीटर में, तो सिंपली आप एच सी का वैल्यू को ले सकते हो, इसको आप याद कर लो, ये होता है two into ten power minus twenty five. तो आपके लिए हम लोग सिंप्लीफाई कर दिए कि आपको एच सी का वैल्यू को याद कर लेना है, कितना होगा two into ten power minus twenty five. अब इसको हम लोग पुट करते हैं तो एनर्जी इक्वल टू क्या होगा, H C by lambda, H C का वैल्यू होगा two into ten power minus twenty five, lambda का वैल्यू है नैनोमीटर में, उसको चेंज करेंगे मीटर में तो हो जाएगा forty five into ten power minus nine metre. अब इसको कैलकुलेशन करेंगे तो हो जाएगा two into ten power minus sixteen by forty five. अब इसको और सिंप्लीफाई करने के लिए हम क्या करेंगे, इसको टू हंड्रेड कर देते हैं ऊपर वाले टू को, तो यहाँ पे पावर होगा टेन पावर माइनस एटीन हो जाएगा और नीचे हो जाएगा फोर्टी फाइव। इससे क्या होगा, कैलकुलेशन थोड़ा ईजी हो जाएगा। तो यानी हमको समझ में आ गया कि दो सौ बाई फोर्टी फाइव करेंगे तो वैल्यू ऑलमोस्ट चार के आसपास रहेगा, तो ये फोर के आसपास होगा और पावर होगा टेन पावर माइनस एटीन। तो अगर हमको देखा जाए तो हम डायरेक्टली ऑप्शन टिक कर सकते हैं, ऑप्शन डी, यानी बिना फर्दर कैलकुलेशन के हम आंसर को टिक कर सकते हैं। और आप कैलकुलेशन करते भी हो तो two hundred by forty five का जो वैल्यू निकलेगा, ये वैल्यू निकलेगा फोर पॉइंट फोर टू। तो आपका जो आंसर होगा एग्जैक्ट आपके ऑप्शन डी से मैच कर जाएगा। तो इस तरह के कैलकुलेशन के, के प्रोसेस समझने के लिए हमारे साथ बने रहें। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में।